हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस करेंगे रिसेंटली Bucharest Nine Group, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग B9 भी बोलते हैं, ये चर्चे में क्यों थी, चाइना जो है इसके साथ क्यों कनेक्शन में है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो Bucharest Nine Group क्यों चाइना के जो एग्रेशन के अगेंस्ट सपोर्ट कर रही है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ये B9Group जो है इसकी फॉर्मेशन क्यों हुई थी यहाँ पे, रशिया और क्रीमिया यहाँ पे क्यों रिलेशन में है इस टॉपिक के साथ, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए from world geography point of view के हिसाब से देखिए या फिर international relationship point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली लिथुआनिया ने ताइवान को ये अलाउ किया था कि ताइवान अपने जगह पे, अपने देश में एक एम्बेसी खोल सके, लेकिन इस बात से चाइना को गुस्सा आ गया, चाइना चिढ़ गया इससे। तो चाइना का कहना है कि ताइवान एक सेपरेट कंट्री नहीं है। इनफैक्ट चाइना जो है, चा, चाइना जो है, मैं चाइना बोल गया, चाइना जो है ताइवान को चाइनीज टाइपे बोलती है, अपना ही एक इंटीग्रल पार्ट मानती है। अभी देखिए यहाँ पे ये Bucharest Nine Group short form में हम लोग जिसको B9 भी बोलते हैं, और यूएसए, इन दोनों ने लिथुआनिया की जो एक्शन को सपोर्ट की है। तो अगर थोड़ा सा आगे जाएंगे आप, 1949 का जो सिविल वॉर हुआ था उसमें ताइवान के जो लीडर्स ने ताइवान को एज ए अलग सोवरेन स्टेट घोषणा की थी, लेकिन चाइना बोलती है कि ताइवान जो है एक सेपरेट कंट्री नहीं है, एक ही कंट्री है लेकिन दो अलग-अलग गवर्नेंस के हिसाब से वो चलती है। लेकिन हालांकि देखिए कि यूएसए, जापान और अलग-अलग काफ़ी सारे कंट्रीज जो है ताइवान को सपोर्ट करती है, क्योंकि थ्रू ताइवान चाइना में एक बिजनेस करने के लिए उनके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। तो अगर यहाँ पे हम लोग Bucharest Nine Group जो है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, तो ये Bucharest Nine Group नौ कंट्रीज इसके मेंबर्स हैं। यहाँ पे कंट्रीज को याद रखिएगा, Poland, Romania, Slovakia, Lithuania, Latvia, Hungary, check Republic, Bulgaria और इस्टोनिया। तो कभी-कभी आपको देखिए कि कुछ कंट्री के नाम लेके पूछा जा सकता है कि Ukraine is a part of Bucharest Nine Group, तो ये गलत होगा। यूक्रेन Bucharest Nine Group का पार्ट नहीं है। तो ये Bucharest Nine Group इसकी फॉर्मेशन हुई थी 2015 में और यहाँ पे देखिए कि रोमानिया और पोलैंड की इनिशिएटिव से ये ग्रुप की फॉर्मेशन हुई थी 2015 में। तो इसको B9Group भी बोला जाता है because Bucharest जो है यहाँ पे ये रोमानिया का कैपिटल है और उनके ही इनिशिएटिव से ये ग्रुप फॉर्मेशन हुई थी, तो इसको जो है बुखारेस्ट जो नाइन ग्रुप भी बोला जाता है। तो रोमानिया का कैपिटल भी बुखारेस्ट है, इसको याद रखिएगा। तो अगर हम लोग देखिए मैप में थोड़ा सा स्टडी करेंगे, मैप को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आप देख सकते हैं पोलैंड हो गई, लिथुआनिया हो गई, लेटविया, इस्टोनिया, आप देख सकते हैं रशिया के साथ कनेक्टेड है। यूक्रेन पार्ट नहीं है, रोमानिया यहाँ पे जो है बुखारेस्ट आप देख सकते हैं, बल्गेरिया कैपिटल सोफिया है यहाँ पे, मोल्डोवा है यहाँ पे, अलग अलग देश, हंगेरी, स्लोवाकिया, चेक रिपब्लिक, ये सब लैंडलॉक कंट्री है, ऑस्ट्रिया है, देन यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज आप देख सकते हैं यहाँ पे, जो क्रोएशिया हो गई, कैपिटल ज़गरेब। तो साथ ही साथ जब आप मैप देखेंगे, ऐसे जब इंटरनेशनल न्यूज़ में किसी देश के बारे में जिक्र होता है कि कोशिश कीजिएगा कि मैप को स्टडी करने के लिए किसी भी एंगल से आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि ये B9Group जो है Bucharest Nine Group, इसकी फॉर्मेशन की हुई थी। तो इसके लिए हम लोग को 2014 में जाना पड़ेगा कि 2014 में रशिया ने क्रीमिया को यूक्रेन से हथिया लिया था, एनेक्स कर लिया था। तो एक चीज क्या है कि B9Group जो फॉर्मेशन हुई थी, because Russia ने जो इलीगल तरीके से क्रीमिया को हथिया लिया था उसके अगेंस्ट इसकी फॉर्मेशन हुई थी, because ये B9Group के जो मेंबर्स है कभी ना कभी सोवियत यूनियन का पार्ट हुआ करता था या फिर उनके ही स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आती है। तो उनका एक डर है कि कल को जैसे कि यूक्रेन से क्रीमिया को हथा, हथिया लिया था, उनके देशों को ऐसे प्रॉब्लम्स का सामना ना करना पड़ सके। तो इसके लिए B9Group की जो एक्सटेंशन थोड़ी सी ईस्टवर्ड करने की भी आलोचना चलती रहती है यहाँ पे। मेनली B9Group में यूक्रेन, मोल्दोवा और जॉर्जिया को भी इंक्लूड करने की बात होती रहती है। और यूक्रेन जो है काफी सारे देश जैसे कि यूएसए हो गई, यूरोपियन यूनियन हो गई, या फिर B9 के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है because ये जो है as a kind of buffer जैसा ही काम करते हैं वेस्टर्न वर्ल्ड और रशिया के लिए। तो बहुत ही सपोर्ट B9Group को यूएसए से मिलती रहती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे ये कोशिश करते हैं कि रशिया ने जो क्रीमिया को एनेक्स किया था क्यों किया था, तो एक चीज देखिए यहाँ पे सी ऑफ एजोव और ब्लैक सी, ये दोनों ही सी को कनेक्ट कौन करती है, कर्च स्ट्रेट के थ्रू, और ये कर्च स्ट्रेट जो है क्रीमिया में आती है। और क्रीमिया जो एक पार्ट हुआ करता था यूएसए के लिए, लेकिन यहाँ पे देखिए रशिया ने क्रीमिया को हथिया लिया इसीलिए because through Kerch Strait Russia can connect those Mediterranean countries. तो अगर मेडिटेरेनियन कंट्रीज में रशिया को आना है, उनके बिजनेस को बढ़ाना है, तो डेफिनेटली क्रीमिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है जो यूक्रेन का पार्ट हुआ था, लेकिन ये रशिया ने अपने अंदर कर लिया था। लेकिन उस टाइम में यूएसए और यूरोपियन यूनियन रशिया का अगेंस्ट हुआ करता था, क्योंकि उन लोग बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि रशिया जो है मेडिटेरेनियन मार्केट में अपनी दबदबा बना सके। तो मैप के थ्रू इसको स्टडी करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं सी ऑफ एजॉव यहाँ पे है और ब्लैक सी। तो ये जो हो गई, ये बीच का जो जगह आप देख सकते हैं, ये हो गया कर्च स्ट्रेट। यहाँ पे ये रशिया, ये क्रीमिया जो यूक्रेन का पार्ट हुआ करता था। तो ये जो रेड डॉट देख रहे हैं यहाँ का जो कंप्लीट ये पार्ट रशिया ने अपने अंदर कर लिया था। तो काफी सारे आसपास के पड़ोसी कंट्री, अगर यहाँ पे देखिए रशिया इस रूट से ब्लैक सी तक पहुंच गया तो टर्की हो गई यहाँ पे, बुल्गारिया हो गई, रोमानिया, मोल्डोवा, काफी सारे कंट्रीज के साथ कनेक्ट हो सकती है रशिया। इनफैक्ट जॉर्जिया हो गई, आर्मेनिया, सो ये सब जो है रशिया का ही एक पार्ट हुआ करता था। इन सब के थ्रू रशिया कनेक्ट कर सकती है मेडिटेरेनियन कंट्रीज के साथ। तो मेनली रशिया का यही एक ऑब्जेक्टिव की वजह से जो है काफी आलोचना भी हुई थी और B9Group की जो फॉर्मेशन हुई थी। तो मैप से रिलेटेड आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं यहाँ पे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है international relationship point of view के हिसाब से, तो इसलिए ये टॉपिक हम लोगों ने डिस्कशन किया यहाँ पे। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding Bucharest nine group. फिलहाल जो है लिथुआनिया के आग्रह से जो है जो ताइवान में जो उन्होंने एम्बेसी खोली और चाइना ने उसका विरोध किया है, तो लिथुआनिया के साथ यूएसए, यूरोपियन यूनियन और B9Group ने चाइना का प्रोटेस्ट किया है यहाँ पे। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।